Fitter Trade में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है TAPS. आज टैप टूल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चित्र के माध्यम से आप टैप का चित्र देख रहे हैं। तो टैप वह कटिंग टूल है जिसके द्वारा बेलनाकार बेलनाकार छिद्र के अंदर चूड़ियाँ काटी जाती हैं। टैप के द्वारा चूड़ियाँ काटने के लिए पहले हम टैप के साइज़ के अनुसार ड्रिल द्वारा छेद की क्रिया करते हैं। टैप के साइज़ के अनुसार ड्रिल के द्वारा छेद किया जाता है, फिर उसके बाद रिमिंग द्वारा उस होल की फिनिशिंग की जाती है। और बिना फिनिशिंग किए किसी भी छेद में टैप की क्रिया नहीं करनी चाहिए। टैप के द्वारा अंदर चूड़ी काटने की क्रिया को हम टैपिंग कहते हैं। तो टैप एक इंटरनल थ्रेड काटने वाला टूल है, इसके द्वारा आंतरिक चूड़ियाँ बनाई जाती हैं। ये जो टैप है ये हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील के बनाए जाते हैं और इनकी बॉडी को हार्ड एवं टेम्पर्ड कर लिया जाता है। टैप से बेलनाकार देह के चारों तरफ़ बनी हुई बनी हुई होती हैं और कटिंग एज के लिए इन चूड़ियों को काटते हुए टैप की लंबाई में कुछ ग्रूव या फ्लूट्स भी कटे होते हैं। टैप के भाग देख रहे हैं आप, नीचे बॉडी है तो चूड़ीदार भाग बॉडी कहलाता है टैप का, और चूड़ीदार भाग के ऊपर जो प्लेन सिलेंड्रिकली भाग दिखाई दे रहा है आपको उसे सैंक कहते हैं, और सैंक के ऊपर जो चौरस भाग दिखाई दे रहा है उसको टैंग कहा जाता है। तो टैंग में हैंड टैप हैंडल फिट करके टैप के द्वारा चूड़ियाँ काटी जाती हैं, टैप हैंडल से टैप को घुमाया जाता है। अब जानते हैं टैप के प्रकार। सबसे पहले hand tap. Hand tap set के रूप में उपलब्ध होते हैं। हैंड टैप तीन सेट के रूप में उपलब्ध होते हैं, जिन्हें जो है टेपर टैप, इंटरमीडिएट टैप और बाटमिंग टैप के नाम से जाना जाता है। चित्र के माध्यम से आप तीनों टैपों को देख रहे हैं। तो सबसे पहले जो टेपर टैप है, इसको पहचानते कैसे हैं हम? तो टेपर टैप के जो अंत के कुछ दांते यानी कि आठ से दस दांते घिसकर टेपर कर दिए जाते हैं, जिसकी टेपर लीड चार अंश होती है। इसके अंत के व्यास को पॉइंट व्यास कहते हैं। यह उस होल के व्यास से छोटा होता है जिसमें चूड़ियाँ काटनी है। इस प्रकार आसानी से होल में जाकर चूड़ियाँ काट सकता है। इसके बाद दूसरा व तीसरा टैप चला लिया जाता है।
इसी सेट में, हैंड टैप सेट में जो दूसरा टैप है वो है इंटरमीडिएट टैप। यह हैंड टैप का दूसरा टैप होता है। इससे पहले टैप द्वारा रफ चूड़ियाँ काटने के बाद फिर इंटरमीडिएट टैप को चलाया जाता है। इसकी तीन से पाँच चूड़ियाँ आगे से टेपर की गई होती हैं। इसकी टेपर लीड दस अंश होती है। यह टैप सही आकार की चूड़ियाँ बनाता है, परंतु ब्लाइंड होल में आगे की चूड़ियाँ सही साइज़ की नहीं बना पाता, इसलिए तीसरा फिनिशिंग टैप चलाना, जहाँ पर ब्लाइंड होल हो वहाँ पर तीसरा फिनिशिंग टैप चलाना आवश्यक हो जाता है। अब आते हैं हम हैंड टैप सेट के तीसरे टैप में, फिनिशिंग टैप। इसके आगे की मात्र दो या तीन चूड़ियाँ ही टेपर होती हैं। इसके प्रयोग की आवश्यकता दूसरे टैप को चलाने के बाद मात्र जो ब्लाइंड होल होते हैं, जो बंद छिद्र होते हैं, वहाँ पर इसकी आवश्यकता होती है। इसकी टेपर लीड बीस अंश होती है, इसलिए यह छिद्र की तली तक चूड़ी बना सकता है। तो ये हैंड टैप थे जो कि सेट के रूप में उपलब्ध होते हैं और क्रम से जो है तीनों को प्रयोग किया जाता है। दूसरा टैप जानते हैं। दूसरा टैप है हमारा मशीन टैप। जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, हैंड टैप हाथ से चलाए जाते हैं और मशीन टैप मशीन से चलाए जाते हैं। तो इस टैप का प्रयोग मशीन की सहायता से किया जाता है, इसलिए यह टैप ऐसे डिजाइन में की, ऐसे डिजाइन की जाती है कि यह लगातार टैपिंग कर सके। मशीन टैप का अधिकतम प्रयोग ड्रिल मशीन या लेथ मशीन पर किया जाता है। इसको मशीन पर बांधने के लिए टैपिंग अटैचमेंट की आवश्यकता होती है। तो टैपिंग अटैचमेंट कैसा होता है? टैपिंग अटैचमेंट में क्या है कि जैसे ही टैप टैप द्वारा पूरी चूड़ी काट ली जाती है तो स्वतः मशीन ऑफ होकर फिर टैप जो है विपरीत दिशा में घूमते हुए बाहर को निकल आता है, तो वही टैपिंग अटैचमेंट कहलाता है। तीसरा टैप जानते हैं, एक्सटेंशन टैप। एक्सटेंशन मैंने अतिरिक्त, यानी कि इसकी सैंक कुछ ज़्यादा लंबी होती है, इसलिए इसे एक्सटेंशन टैप कहते हैं और इसको पुली टैप के नाम से भी जाना जाता है। इस टैप की सैंक जो है साधारण हैंड टैप की सैंक की अपेक्षा अधिक लंबी होती है। इस टैप का प्रयोग वहां पर किया जाता है जहां पर अधिक गहराई में बने छेद में चूड़ियां काटनी हो, जहां पर अधिक गहराई में बने छेद में चूड़ियां काटनी होती हैं, जैसे पुली के हब में। पुली के हब में टैपिंग करने के लिए इस टैप का प्रयोग किया जाता है। चित्र के माध्यम से आप देख रहे हैं इसकी जो सैंक है वो साधारण सैंक की अपेक्षा इसकी सैंक ज़्यादा लंबी है। चौथा जो हमारा टैप है वो है मास्टर टैप। है तो साधारण टैप की तरह, परंतु इसके जो फ्लूट्स हैं उनकी संख्या छः से दस होती है।
जो इस टैप में फ्लूट्स की संख्या है वो छः से दस होती है, इसलिए अधिक फ्लूट कटे होने के कारण जो चूड़ियाँ बनती हैं वे बहुत साफ और शुद्ध बनती हैं। इसलिए इस टैप का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर अधिक साफ और परिशुद्ध चूड़ी काटने की आवश्यकता होती है। पांचवा टैप है हमारा मशीन स्क्रू टैप। ये छोटे साइज की हैंड टैप होती है। इनका साइज नंबर से व्यक्त किया जाता है। ये टैप प्रायः छोटे साइज की चूड़ियाँ काटने के लिए प्रयोग की जाती है। जहाँ छोटे-छोटे आंतरिक चूड़ियाँ काटने की आवश्यकता होती है वहाँ पर हम मशीन स्क्रू टैप का प्रयोग करते हैं। और ये जीरो से बारह नंबर वाले नंबरों में मिलती हैं ये, और जीरो से बारह नंबर वाली टैप ही प्रयोग में लाई जाती हैं। जीरो नंबर का जो साइज होता है वो जीरो दशमलव जीरो छः जीरो इंच, और जो बारह नंबर का साइज होता है वो जीरो दशमलव एक दो इंच का होता है। छठा जो टैप है हमारा ये है नट टैप। इस टैप का प्रयोग नट थ्रेडिंग मशीन पर किया जाता है। जो नट में थ्रेडिंग करने की मशीनें होती हैं स्पेशल, वहाँ पर हम इस नट टैप का प्रयोग करते हैं। इस टैप की सैंक नट के छोटे व्यास से कम साइज की होती है। जब इस टैप से नट में टैपिंग की जाती है तो नट में चूड़ी काटने के बाद वह टैप की सैंक पर चला जाता है। तो जब हम नट पे चूड़ी काटते हैं तो आप देख रहे हैं जो इसकी सैंक है इसकी बॉडी से जिस पे चूड़ी कटी है उससे कम रखा गया है व्यास, क्योंकि इसके द्वारा जब हम नट पे टैपिंग करते हैं तो नट में चूड़ी काटने के बाद नट इसकी सैंक पे चला जाता है। तो ये था नट टैप। अब हम जानते हैं टैप टूटने के कारण। होता क्या है कि जब हम टैप द्वारा चूड़ी काटते हैं तो वहाँ पर टैप टूट जाते हैं। उनके क्या ऐसे कारण हैं जिनसे टैप टूट जाता है या टैप टूट सकता है, तो उन कारणों को जानते हैं। तो पहला कारण है टैप के साइज के अनुसार किया हुआ सुराख छोटा होना। जो हमने टैप करने के लिए पहले ड्रिल से होल किया है, अगर वह होल छोटे साइज का है तो टैप जो है टूट जाएगा। दूसरा है टैपिंग करने के लिए किया हुआ सुराख जो है वो टेपर में होना। अगर टैपिंग करने के लिए सुराख हमने टेपर में किया हुआ है तो तो भी टैप टूट जाएगा। टैपिंग करते समय टैप पर ज़्यादा दबाव डालेंगे, अतिरिक्त दबाव डालेंगे तो भी टैप टूट जाता है। टैपिंग करते समय अधिक बड़े या छोटे टैप रेंच का प्रयोग हम जब करते हैं तो उसके कारण भी टैप टूट जाता है। तो टैप के अनुसार ही टैप हैंडल का चुनाव करना चाहिए।
फिर है टैपिंग के कटिंग टीथ जो है वो घिस जाते हैं। अब यूज़ करते करके जो इसके टैपिंग के जो कटिंग टीथ हैं वो घिस जाते हैं। उस, उसके बाद अगर हम ज़रूरत से ज़्यादा प्रयास करते हैं तो फिर क्या है, टैप टूट, टूटने का कारण बन सकता है। नेक्स्ट है कि जाब को बेंच वाइस में ठीक से न बांधने पर, अब जो जिस जिस जॉब में हम चूड़ी काट रहे हैं टैपिंग के द्वारा, वो अगर हमने वाइस में सही से नहीं बांधा है तो तब भी जो है टैपिंग से टैप करते समय वो अचानक से निकल जाएगा और टूट जाएगा। टैपिंग करते समय टैप का आधा चक्कर होता क्या है, जब हम टैपिंग करते हैं तो आधा चक्कर दाहिनी तरफ़ फिर आधा चक्कर बाईं तरफ़ घुमाते हैं, तो उससे जो कटे हुए चिप्स हैं वो नीचे गिर जाते हैं। तो अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो भी टैप फंस के टूट सकता है। बंद छेद में जब हम टैपिंग करते हैं तो फिर उसमें हमें चिप्स को साफ करते रहना चाहिए, क्योंकि बंद चिप्स में, बंद होल में जब हम टैपिंग करते हैं तो चिप्स हमारे होल के अंदर ही गिरते हैं, तो उस होल से चिप्स को बार-बार साफ करते रहना चाहिए। और टैपिंग करते समय लुब्रिकेंट का जब हम प्रयोग ना करें तो भी टैप टूट जाता है, तो टैपिंग करते समय हमेशा लुब्रिकेंट का प्रयोग करना चाहिए। और टैपिंग करते समय टैप सेट के तीनों टैपों को क्रम से प्रयोग करना चाहिए। जो आपका प्रथम टैप है, इंटरमीडिएट टैप है और बाटमिंग टैप है, ये तो क्रम से जो है टेपर टैप, इंटरमीडिएट टैप और बाटमिंग टैपों का क्रम से प्रयोग करना चाहिए। अगर हम शुरुआत में ही इंटरमीडिएट टैप लगाएँगे तो वो टाइट चलेगा, तो वो टैप टूट सकता है। तो ये सब आपको ध्यान देना है, इन इन सब कारणों से जो है टैप टूट सकता है। अब आता है कि अगर टैप टूट जाए, टूटे हुए टैप को हम बाहर कैसे निकालेंगे? टैप अगर टूट जाए तो उसको बाहर कैसे निकालेंगे? यदि टैप जाब की सरफेस से कुछ, इस पे क्या है, स्थितियाँ हैं, किस स्थिति में आपका टैप टूटा है। अगर टैप जाब की सरफेस से कुछ ऊपर से टूटा है तो क्या है, तो आप टूटे हुए, आप राउंड नोज प्लायर से पकड़कर उल्टा घुमाते हुए टैप को निकाल लेंगे। ये तो एक स्थिति हुई जब आपका टैप सरफेस के ऊपर से टूटा है, तो क्या करना है आपने, राउंड नोज प्लायर से पकड़कर उल्टा घुमाते हुए टैप को बाहर निकाल लेना है। दूसरी स्थिति, यदि टैप जाब की सरफेस से ही टूट गया है, अब सरफेस से बराबर से टूट गया, तब क्या करेंगे, तब उस टैप को कैसे बाहर निकालेंगे, तो टूटी हुई टैप को पंच व हथौड़ी से चोट लगाकर निकाला जा सकता है। पंच और हथौड़ी से धीरे धीरे टैप को उल्टी दिशा में घुमाएँगे और टैप को बाहर निकाल लेंगे। तीसरी स्थिति क्या है, जाब में टूटे हुए टैप को बाहर निकालने के लिए एक फिर विशेष प्रकार का हमारा एक एक्सट्रैक्टर आता है, टैप एक्सट्रैक्टर कहते हैं उसमें, इसमें तीन या चार टांगें होती हैं। टैप एक्सट्रैक्टर अगर उपलब्ध है तो इजीली जो है ये टैप एक्सट्रैक्टर की टांगें जो हैं इसके टैप के फ्लूट में फंस जाती हैं, जहाँ पर फ्लूट कटे हैं इसमें फंस जाती हैं। फिर टैप एक्सट्रैक्टर को उल्टी दिशा में घुमाते हुए टैप को बाहर निकाल लिया जाता है। अब अगर कार्य कार्यशाला में टैप एक्सट्रैक्टर उपलब्ध नहीं है तो क्या करेंगे, और टैप के टैप के जो है होल के अंदर टुकड़े टुकड़े हो गए हैं तो उस स्थिति में क्या करेंगे, तो हम थोड़ा नाइट्रिक एसिड की कुछ बूंदें डाल देते हैं। तो एसिड की जब बूंदें टैप में और जाब में दोनों में पड़ती हैं तो उससे क्या होता है, थोड़ा सा ये जॉब को जला देता है, जिसके कारण टूटा टैप सुराख में ढीला पड़ जाता है, जिससे जो है ढीला पड़ जाता है, जिसे चिमटी या फिर राउंड नोज प्लायर से पकड़कर हम बाहर निकाल लेते हैं। और ये अगली स्थिति क्या है, यदि टैप जाब की सरफेस से नीचे टूट गया है तो टूटी ही टैप को जाब के साथ गर्म करके एनीलिंग विधि से, मतलब एनीलिंग विधि क्या होती है, किसी भी जॉब टैप, किसी भी क्या कहते धातु को नरम करने की क्रिया है। अब टैप क्या है, एक हार्ड धातु है, टैप जो है हमारे होल के अंदर टूट गया है तो टैप में हम ड्रिलिंग की क्रिया नहीं कर सकते काटने के लिए, तो टैप को हमें नरम करने की क्रिया करनी पड़ेगी, तो जिसको एनीलिंग करना कहते हैं। तो इस पे क्या होगा कि जिस भट्टी में हम गर्म करने के लिए जॉब को छोड़ेंगे उसी भट्टी में ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है। तो जब भट्टी में ठंडा हो जाता है तो हमारा जो अंदर टैप है वो नरम पड़ जाता है। जब टैप नरम पड़ जाता है तो उसे ड्रिल मशीन में ड्रिल के द्वारा काट के बाहर निकाल लिया जाता है। तो ये थे टूटे हुए टैप को बाहर निकालने की विधियाँ। तो आज आपने टैप के बारे में जाना कि टैप क्या है, टैप कितने प्रकार का होता है और टैप को चलाने पे क्या सावधानी रखनी चाहिए, और टैप अगर टूट जाए तो टूटे हुए टैप को हम किस तरह से बाहर निकालते हैं। तो आज के लिए इतना ही, बने रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।